नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल VIRTUOUS में। मैं Dhruv Dinkar, former S B I P O, एक इंपॉर्टेंट मैसेज लेके आया हूँ स्टूडेंट्स के लिए जिन्होंने आरआरबी क्लर्क प्री का एग्जाम क्लियर किया है। अब आरआरबी क्लर्क मेंस में राउंड अबाउट आपके पास महीने भर का समय है, टाइम पे रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है, तो अपनी प्रिपरेशन को अच्छे से आप स्ट्रीमलाइन कर सकते हैं। बढ़िया तरीके से स्ट्रैटेजी बना के, अ, प्रिपरेशन आप कर सकते हैं। ऑलरेडी काफ़ी प्रिपरेशन आपने पहले से कर रखी है। अब बचे हुए समय के लिए किन किन बातों पे ध्यान रखना है ये सबसे पहले मैं आप लोगों के साथ डिस्कस कर लेता हूँ। जल्दी से छोटा सा वीडियो है पर इंपॉर्टेंट वीडियो। सबसे पहले अगर हम लेवल की बात करें तो आरआरबी क्लर्क मेंस का जो लेवल रहता है सभी मेंस में सबसे ज़्यादा कम रहता है। इसमें भी आपके जो सेक्शंस रहते हैं reasoning, quant, English, general awareness and computer, पाँच सेक्शन रहते हैं। 40 questions each in every sectional, कोई सेक्शनल टाइम नहीं रहता, कंपोजिट टाइम रहता है दो घंटे का। अब इसमें क्वांट और रीजनिंग को ज़्यादा वेटेज दिया जाता है क्योंकि 40 क्वेश्चन पे 50 मार्क्स मिलते हैं दोनों में। जनरल अवेयरनेस इंग्लिश में आपके 40 क्वेश्चंस पे 40 मार्क्स दोनों के अंदर मिलेंगे और कंप्यूटर में 40 क्वेश्चंस पे 20 मार्क्स का आपका वेटेज रहता है। लास्ट दो साल के बेसिस पे जाएँ तो रीजनिंग का पेपर बहुत ईजी आता है। लास्ट टाइम का अगर आप सेक्शनल कट ऑफ भी देखें तो 50 में से 25 पॉइंट समथिंग आपका सेक्शनल कट ऑफ था सिर्फ। इसका मतलब पेपर था बहुत ज़्यादा इजी और बहुत ही बढ़िया स्कोरिंग वहां पर की जा सकती थी। तो रीजनिंग के लिए मेरा सजेशन रहेगा ज़्यादा से ज़्यादा पजल्स बनाएं, ठीक है। मॉक के लिए ऑलरेडी आपको प्रैक्टिस मॉक का सजेशन मैंने दे रखा है, बाकी आपके जो भी टेस्ट सीरीज हो वहां से प्रैक्टिस कर सकते हैं। याद रखिएगा जो पेपर का लेवल है वो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, ईजीएस्ट बोला जाता है सभी मेंस में। जो ओवरऑल एनालिसिस की अगर हम बात करें तो रीजनिंग इजी टू मॉडरेट आपको देखने को मिलेगी। क्वांट्स भी इन कंपैरिजन काफ़ी इजी रहेगी, more towards easy to moderate. Computer easy to moderate, general awareness और इंग्लिश में भी आप मॉडरेट कह सकते हैं, पर वो भी still in comparison to other exams काफ़ी स्कोरिंग रहता है और कट ऑफ्स भी आपकी हाई रहती है, तो अकॉर्डिंगली प्रिपेयर करना है। जनरल अवेयरनेस के लिए मैंने ऑलरेडी आपको सजेशंस दे रखे हैं। गाइडली जो हमारे पुराने स्पॉन्सर हैं उन्होंने एक रिवीजन पीडीएफ, अ, मात्र एक सौ पच्चीस रुपये की रिलीज़ की है, उसका जो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे दूंगा। जिन लोगों ने अच्छे से अभी तक जनरल अवेयरनेस की प्रिपरेशन नहीं की है उनके लिए बहुत ही यूजफुल रहेगी, तो वो ज़रूर जाके चेक कीजिएगा। कंप्यूटर के लिए ग्रुप्स में ऑलरेडी मैंने पीडीएफ शेयर कर रखी है, बाकी स्टूडेंट्स ने भी कर रखी है, वहां से अच्छे से रिवाइज करना स्टार्ट कीजिए। बहुत ही ईजी लेवल आएगा, बहुत ही स्कोरिंग रहेगा दोस्तों, तो याद रखिएगा। और ये जो कंपोजिट टाइम है दो घंटे का, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि थ्रू मॉक्स, बहुत सारे स्टूडेंट्स के साथ मैं ये प्रॉब्लम देखता हूं कि मॉक्स देने से डरते हैं कि सर मॉक देंगे तो मार्क्स पता चल जाएंगे, रियलिटी सामने आ जाएगी। भाई रियलिटी जब तक फेस नहीं करोगे तब तक इंप्रूवमेंट की कोई गुंजाइश नहीं है। मॉक्स देना पड़ेगा, मॉक्स के थ्रू ही स्ट्रैटेजी तैयार होगी कि इन दो घंटों को इन सारे डिफरेंट सेक्शंस में कैसे डिवाइड किया जाए।
ठीक है, तो ये आप मॉक्स के थ्रू सीखते हैं। बाकी मेंस में तो जनरली आरआरबी को छोड़ के बाकी जो मेंस रहते हैं उनमें सेक्शनल टाइम रहता है, तो बहुत ज़्यादा स्कोप रहता नहीं है स्ट्रैटेजी के लिए एज सच। ठीक है, और आरआरबीज के मेंस के एग्जाम में ये भी रहता है कि कभी भी किसी सेक्शन से किसी सेक्शन की तरफ आप स्विच कर सकते हैं, तो इसके लिए आपको मॉक्स देना बहुत इंपॉर्टेंट है। पेपर से पहले मैं कहूँगा कम से कम चार मॉक आपको लगा के जानी है। ऑलरेडी आपके पास एक महीने के लगभग का टाइम है, चार मॉक्स तो हमें तरीके से विद टाइम देने ही देने हैं। ठीक है, बाकी मेरी कोशिश ये भी रहेगी कि एक मॉक के थ्रू मैं आपको एक बेसिक्स आइडिया भी दे दूं कि किस तरह से पेपर को अटेम्प्ट करना चाहिए। आरआरबी पीओ मेंस के लिए तो मैं कुछ ही दिनों में अपलोड करने वाला हूं, उसके बाद आरआरबी क्लर्क मेंस के लिए भी जरूर अपलोड करूंगा। बाकी सेशंस हमारे ऑलरेडी चैनल पे हैं, quants for mains, quant reasoning for mains के नाम से प्लेलिस्ट बन रखी है, वहां पर लेवल थोड़ा सा ज्यादा है, पर यार अच्छे लेवल पे अगर आप प्रिपरेशन करते हैं ना तो कम लेवल की भी प्रिपरेशन हो जाती है। ठीक है, तो चलिए यही कुछ बातें आप लोगों के साथ शेयर करनी थी, कोई बहुत ज़्यादा डिटेल स्ट्रेटजी नहीं, बस कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप लोगों के लिए। जिन जिन लोगों ने एग्जाम क्लियर कर लिया आगे बढ़ते हुए, तो पूरी पॉजिटिव माइंड्स के माइंडसेट के साथ जी जान लगा देनी है। जैसे हमने प्री का एग्जाम क्लियर किया है, बिल्कुल उसी तरीके से हम मेंस का भी एग्जाम क्लियर करेंगे और इस बार कोई चूक नहीं होगी। ठीक है, चलिए दोस्तों आज के सेशन में इतना ही। Now that's all for today session. Good night, take care.